और अब शुरुआत खबरोगी उत्तर प्रदेश के हर्दोई जिले में बाइक सवार से मार्ग दुरगटना में एक वृत के घायल होने के बाद ग्रामिनों के पिटाई से मरे यूवक के गाओं के लोगों ने अरोपियों पर कारेवाई की मांग को लेकर हर्दोई लखनव र अच्छनी शुरू कर दी अच्छानक पुलिस के लाठी चार्ज के बाद ग्रामिन मौके से भाग निकले तो पुलिस ने उनके खड़े वाहनों को भी तोड़कर अपना गुसा निकाला हंगामी के तस्वीरे देहात कुतवाली इलाके के दोई लखनव रोड के नानक गंज पुलिस के पास की हैं तस्वीरों में साफ है कि पुलिस के इस तरहां ग्रामिनों को लाठी लेकर दोड़ा रही है और उनके दोपईया वाहनों में तोड़ फोड़ करके अपना गुसा निकाल रही है जैसल शुक्रवार की राद सुरसा थाना इलाके में होली मिलकर लोट भए एक पर सवार तिन लोगों की बाइक एक वरीद से टकरा गई थी वरीद के घायल होने के बाद गुसाए गां वालों ने रही पर सवार तिन लोगों की लाठी डंडे इट और पत्थ्रों से पिचाई करती थी ग्रामिनों की पिचाई से मडिया गांव के युवक मौत के बाद ग्रामीनों ने शुक्रवार की रात भी थाने पर कार्यवाई की मांग को लेकर हंगामा किया था मृतक के शव का पोस्टमारिटम होने के बाद ग्रामीन जब पोस्टमारिटम हाउस से शव लेकर सड़क पर आए तो उन्होंने कमलेश की मौत के इंसाफ की मांग को लेकर उसका शव सड़क पर रखके सड़क को जाम कर दिया ग्रामिनों की मांग थी कि कमलेश की मौत के मामले में पुलिस तत्काल कारहवाई करे और आरोप्यों की किरफतारी करे सरफ पर जाम और हंगामे की सुचना पाकर मौके पर पहुंचे पुलिस ने ग्रामिनों को समझाने का प्रयास किया लेकिन ग्रामिन किसी भी बात पर जाम हटाने को त्यार नहीं थे जिसके बाद पुलिस ने ग्रामिनों पर अचानक लाठियां भांजनी चालू कर दी जिसके बाद ग्रामिन मौके से भाग खड़े हुए ग्रामिनों के भागने के बाद पुलिस ने मौके पर छूट कई ग्रामिनों के दोपईया वाहनों को भी निशाना बनाया और उन्हें लाठी डंडो से तोड़ कर उन पर भी अपना गुस्सा निकाला पुलिस के लाठी च कि निए देना लिए अपनी हो पूर्ट करने के लिए रहा ने के लिए यह लोग लगा दिए हम लोग सब करने लगे लगे मारने लगे सुनवाएं कि बजाई हमारे सब को किसको मारा कि मेरा को हुआ है अभी-अभी उसके संब्द में पाइल गाया तो तो आज हूं पर ने टॉली रखा तो पॉस्माट को शाद जाम लगा दिया था उसके बार चले इस जाम लगाने के बाद आज पुमिसने किस तरी वाइज दो इनको अटवाने के लिए हुआ दिया गया जाने का पर यह भी जादे है झाल झाल झाल